जो भी एस्टूडेंट ललीत नराइन मिथला यूनिवर्सीटी में पार्ट वन में 2022 में एडमिशन कराने के लिए इंतजार कर रहे हैं उसके लिए ये वीडियो इंपोर्टेंट होने बाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताने बाला हूँ कि आप लोगों का पार्ट वन में एडमिशन के लिए ओनलाइन फर्म अपलाई कब से किया जाएगा इस वीडियो में सारी जनकारी आप लोगों को अश्टेव बैस्टेव बताने बाला हूँ साथ में ये भी बताने बाला हूँ कि आप लोगों को आउनलाइन फर्म में कितना आप लोगों को चार्ड लगेगा सबी चीज इस वीडियो में डिटेल में आप लोगों को बताने बाला हूँ अश्टेफ बाएश्टेफ साथ में जो भी एस्टूडेंट 2022 में बारभी पास किये हैं और या 2021 में ही बारभी पास किये हैं और किसी काराम दुएस उसका 2021 में उसका एडमिसन नहीं हो सका पार्ट ले सकते हैं और इस बार सीट भी बहुत है तो इसलिए आप लोगों का एडमिसन सभी का हो जागा तो इस वीडियो को माध्यम से आप लोगों को बताने बाला हूँ कि कब से फरम अपलाई किया जागा क्या डेट है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसे कि आप लो मिथलाई उनिवर्सीटी से पलपल का अपडेट सबसे पहले इस चैनल पर अपडेट किया जाएगा तो इसलिए आप लोग चैनल का सब्सक्राइब कर लिजे साथ में अगर आप लोग ललित नरायन मिथलाई उनिवर्सीटी के कोई भी पार्ट वन से या पार्ट तू या पाथ तरी कोई भी अपडेट पाना चाहते हैं या भी हार बोट चेथ सबसे पहले आप लोग टेलीगराम गुरूप अबस्ट जोइन कर लिजिए इस वीडियो को डिपस्ट बक्स में आप लोगों को लिंक मिलेगा उस टेलीगराम को अबस्ट गुरूप जोइन कर लिजिए उसमें लगभग आप लोगों को तेरो से से ज्यादा मेंबर देखने को मिल जाएगा तो आप लोग भी जाकर उस गुरूप का मोका कफेदा उठाई तो चलिए आगे बताने बाला हूँ आप लोगों को मिठला युनिवर्शीटी के पार वन के डिलेट अपडेट यहां प देख लिए यहां पर बताएगा उसके बाद आप लोगों के यहां पर देख लिए सभी चीज़ डिटेम्न आप लोगों को स्टेप बैस्टेप बताने बलग तो आप लोग धियान से इस वीडियो को देख लिए ललीत नरेन मिठला युनिवर्शीटी फरम अप्लाइड य जैसे ही अपडेट आएगा तो सबसे पहले आप लोगों को कोई भी अपडेट पहले या बाद में तो आप लोगों तो पहुचा दिया जाएगा और गुरूप के मादेम से उसके बाद देख लिए यहां पर लाट डेट ओप अपलाई ललीत नरेन मिठला आप लोगों को अगर एडमिशन होता है फरम अपलाई किये हो तो इसके बाद देख लिए एडमिशन होता है पांच अगस्त से लेकर 16 अगस्त के बीच में 2022 में और आगे देख लिए सभी चीज़ अगर मेरिट लिस्ट की बात करें तो यहां पर आप लोगों को देख उमीद है कि आप लोगों को 300 रुपिया ही चार्ज लिया जाएगा अगर 300-400 के बीच में अगर आप लोगों को चार्ज लिया जाएगा तो मैं आप लोगों को वीडियो को माध्यम से सभी इंफॉर्मेशन बता दूंगा तैसलिए अगर पहली बार चैनल पर झाले धन्यवाट